आमतौर पर यूनिवर्सिटी का नाम आते ही पढ़ने लिखने या फिर छात्र राजनीति की बात सामने आती है। Indore की देवी अहिल्या यूनिवर्सिटी में पीएचडी में 10 प्रतिशत आरक्षण की मांग को लेकर samanya varg के उम्मीदवारों ने अनूठे ढंग से अपनी बात रखी। आरक्षण की मांग करने गए प्रतिनिधिमंडल ने पहले यूनिवर्सिटी के मुख्य गेट, इसके बाद कुलपति रेणु जैन के कमरे में शंख बजाया। शंख ध्वनि सुन छात्रों की भीड़ एकत्र हो गई। कुलपति भी अचरज में पड़ गई कि शंख क्यों बजाए जा रहे हैं। ये शंखनाद ना तो किसी युद्ध का आगाज था और ना ही आंदोलन का, ये केवल पीएचडी में 10 प्रतिशत आरक्षण की मांग थी। देवी अहिल्या vishwavidyalaya में samanya varg को 10 प्रतिशत आरक्षण आर्थिक स्थिति के आधार पर लागू किया जाएगा। samanya varg के लिए केंद्र सरकार, राज्य सरकार और मुख्यमंत्री कमलनाथ, शिक्षा मंत्री jitu patwari 10 प्रतिशत आरक्षण का समर्थन कर चुके हैं। Davv में ज्ञापन देने पहुँचे parshuram sena के anup shukla ने बताया कि कुलपति डॉक्टर renu jain से बात की, जिस पर कुलपति ने कहा कि राज्य सरकार इसे लागू कर चुकी है तो जरूर ही यूनिवर्सिटी भी इसे जल्द से जल्द लागू कर बच्चों को इसका लाभ दे।
देवी अहिल्या vishwavidyalaya द्वारा PHD की परीक्षा दो वर्ष बाद आयोजित करी गई। उसी चीज़ के अंदर 10 प्रतिशत आरक्षण की जो कि केंद्र सरकार और राज्य गवर्नमेंट दोनों विगत एक वर्ष से लागू कर चुकी है और हमारे PHD परीक्षा के अंदर फिर उस चीज़ का उल्लेख नहीं हुआ था। उसी चीज़ को ध्यान में आकर्षण करने के लिए हम सवर्ण समाज की ओर से यहाँ पर शंख ध्वनि कर कर आदरणीय कुलपति महोदया को इस विषय में उनको जानकारी दी कि यहाँ पर जो 10 प्रतिशत आरक्षण आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के लोग हैं, उन बच्चों को जो आरक्षण आपके माध्यम से दिया जाना था, वह आरक्षण PHD के बच्चों को मिला नहीं है। उसी विषय को हमने उनको दर्शाया। उन्होंने कहा, निसंदेह हम यह आरक्षण क्योंकि राज्य शासन लागू कर चुका है, हमें भी यह आरक्षण देना है। यह हम अपने विज्ञापन में प्रसारित करना भूल गए थे, पर जो भी बच्चे इससे संदर्भित हैं उनको हम लाभ देंगे।
vishwavidyalaya में पीएचडी के लिए 10 प्रतिशत samanya varg के लिए लागू करने के बाद अब इसे सीईटी और अन्य एग्जाम में लागू करने के लिए मांग की जा रही है। Bureau report, Xpose Today, Indore.